हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मैकेनिक डीजल के फर्स्ट ईयर के ट्रेड थ्योरी के 40 क्वेश्चन को करने वाले हैं, जो कि ये आपका एग्जाम डेट 9/4/2021 को हुआ था। ठीक है, तो ये ऑफिशियल पेपर है। और देखिए, यदि आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करके जाते हैं तो आपका 70 से 80% जो क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही बनते हैं। और ये ऑनलाइन सीबीटी एग्जाम हो रहा है, ये इसी का ऑफिशियल पेपर है जिसमें हम लोग 40 मैकेनिक डीजल के ट्रेड थ्योरी के क्वेश्चन को करने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक बने रहिएगा और सेशन अच्छा लगेगा तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा और पीडीएफ फाइल सेक्शन में जाकर वहां से डाउनलोड कर सकते हैं ना। चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को पहला क्वेश्चन से। और देखिए, एम्प्लॉयबिलिटी की यदि आप क्लास देखना चाहते हैं तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और वर्कशॉप कैलकुलेशन का भी, जो कि फर्स्ट ईयर का मैं करा दिया हूं, यदि आप नहीं देखे हैं तो वो कर लीजिएगा, उससे बाहर कुछ भी नहीं आने वाला, आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो। चलिए यहाँ पे पहले क्वेश्चन को हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है दिया है, what is the name of the nut. इस जो नट दिखाया गया ये इसका नाम क्या है? ठीक है, तो इसका जो नाम है वो है डोम कैप नट। कौन सा है? डोम। ये कैसा है? डोम आकार का है, गुंबद के आकार का ये नट है, तो इसे क्या बोलेंगे? डोम कैप नट। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिया है दूसरा number, what is the name of the key. कुंजी का नाम क्या है? ये जो कुंजी दिखाया गया है ये इस कुंजी का नाम क्या है? तो इस कुंजी का नाम है होलो सैडल की। ठीक है, ये कैसा है? ये होलो है, यानी कि खोखला है। खोखला होने के कारण इसे क्या कहेंगे? होलो सैडल की। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं तीसरे नंबर पे। तीसरा नंबर का क्वेश्चन है, which type of nut required to align the axle shaft hole and slot of the nut for the locking. ताला लगाने के लिए एक्सल शाफ्ट छेद और अखरोट के स्लॉट को संरेखित करने के लिए किस प्रकार का नट का प्रयोग करते हैं ना। यहाँ पे अखरोट लिख दिया है, नट की जगह पे क्या होगा, यहाँ पे नट स्लॉट का संरेखित। तो देखिए, मैं यहाँ पे इंग्लिश ही ज़्यादातर यूज करूँगा क्योंकि आप लोग का जो यहाँ पे देख रहे हैं मिस स्पेल्ट है हिंदी में। बोल रहा है which type of nut require, किस टाइप का नट का रिक्वायर होता है, ज़रूरत हो रहा है to align the axle. Align means होता है सीधा, एक्सल शाफ्ट को जो होलो है, शाफ्ट जो होलो है, होल है, शाफ्ट की होल जो है उसे सीधा करने के लिए। स्लॉट में जो नट होता है वो कैसा होता है, लॉकिंग उसका कैसा होता है लॉक करने के लिए, तो उसका जो लॉक होता है वो कैस्टल नट होता है। करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन फोर नंबर देखेंगे, which key used for easy fixing and removing. देखिए किस की का प्रयोग हम लोग करते हैं फिक्सिंग और रिमूविंग के लिए। ठीक है, जो आसानी से हम किसी की को फिक्स कर सकते हैं और रिमूव कर सकते हैं, वो कौन सा की होता है? तो वो की होता है जिब हेड की, जिब हेड की, ठीक है, जिसमें हम आसानी से फिक्स कर सकते हैं और रिमूव कर सकते हैं, वो की होता है जिब हेड की। अगला क्वेश्चन देखेंगे पांचवें नंबर। पांचवा नंबर का क्वेश्चन है which material resistance flow of electron, कौन सा पदार्थ इलेक्ट्रॉन के प्रवाह को विरोध करता है? तो देखिए इलेक्ट्रॉन के प्रवाह को विरोध जो करता है वो है कौन सा? ग्लास। अब यहाँ पे एक चीज़ और समझना है, इलेक्ट्रॉन का प्रवाह जब होगा तभी जैसे हमारी जो घरों में लाइट और वर्क करती है उसमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होता है, यानी कि वो क्या होती है, चालकता होती है। तो गोल्ड में चालकता होती है, सिल्वर और कॉपर में चालकता होती है, और जितने भी अधातु हैं, ठीक है, जितने भी अधातु हैं जिस उनमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं होता है। सिर्फ एक ही अधातु ऐसा है ग्रेफाइट, उसमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होता है, यानी कि करंट दौड़ता है। तो यहाँ पे देखिए पदार्थ में इलेक्ट्रॉन प्रवाह किसमें किसमें होता है, गोल्ड में, सिल्वर में, कॉपर में, लेकिन ग्लास में नहीं होता है। ग्लास की जगह अगर लकड़ी भी होता है ना तो उसमें भी इलेक्ट्रॉन प्रवाहित नहीं होगा। लकड़ी हो गया, प्लास्टिक हो गया, रबड़ हो गया, कागज हो गया, इसमें क्या होगा, इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं होगा। आगे का क्वेश्चन देखते हैं, सिक्स नंबर दिया है which acid is used in lead acid battery. Lead acid battery में किस अम्ल का प्रयोग करते हैं? तो लीड एसिड बैटरी में जो प्रयोग में लाते हैं वो क्या है, तो वो सल्फर एसिड होता है, H two S O four. याद रखिएगा, कभी कभी ये फार्मूला डायरेक्ट भी पूछ लिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे सेवन नंबर दिया, what is the material of positive plate in the lead acid battery. Lead acid battery में ऑक्सीजन ऑक्सीजली प्लेट की सामग्री क्या होती है? पॉजिटिव प्लेट में lead acid battery, lead acid battery यानी कि जिसमें H two S O four लगाया है, सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया गया है, उसमें पॉजिटिव प्लेट किस मटेरियल का बना होता है? तो वो लीड पेरोक्साइड का बनाया होता है, लीड पेरोक्साइड का, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन एट नंबर का दिया है which is the semiconductor material. इनमें से कौन सा सेमीकंडक्टर यानी कि अर्धचालक पदार्थ है? तो अर्धचालक पदार्थ जिसमें से इलेक्ट्रॉन का प्रवाह रुक रुक कर हो, ठीक है, उसे ही अर्धचालक कहते हैं ना। चलिए तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, तो जर्मेनियम और सिलिकॉन जो होता है ये अर्धचालक पदार्थ होता है, याद रखिएगा जर्मेनियम और सिलिकॉन। अगला क्वेश्चन देखेंगे नाइन नंबर का क्वेश्चन देखिए दिया है which device is use to remove toxic waste. Toxic waste को हटाने के लिए किस डिवाइस का, किस उपकरण का प्रयोग करते हैं विषाक्त अपशिष्ट को हटाने के लिए? तो हम लोग प्रयोग में लाते हैं वैक्यूम क्लीनर। वैक्यूम क्लीनर क्या करता है कि जितने भी टॉक्सिक वेस्ट है, विषाक्त अपशिष्ट पदार्थ हैं, उनको रिमूव कर देता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं दसवें नंबर पे दिया what is the effect of airborne dust in workshop. कार्यशाला में वायुजनित धूल का क्या प्रभाव है? तो वायुजनित धूल का जो प्रभाव है वो है गले को तकलीफ पहुंचाते हैं, जो कि बर्न डस्ट वर्कशॉप में रहते हैं। ये क्या करते हैं, जो थ्रोट इन्फेक्शन लाते हैं, गले में तकलीफ लाते हैं, गले में आपका इन्फेक्शन हो सकता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे इलेवेंथ नंबर दिया है what is the dia dia of a medium coated mild steel electrode used in fillet weld lap joint with 110 upon 120 amperes weld current. ठीक है, 110 बटा में 120 एम्पियर वेल्डिंग करंट के साथ पट्टिका वेल्ड लैप जॉइंट में प्रयुक्त मध्यम लेपित माइल्ड स्टील इलेक्ट्रोड का व्यास क्या होगा? तो इसका व्यास होगा 3.15 mm। अगला क्वेश्चन देखेंगे 12 नंबर दिया है which type of hardening used ED current in the metal bar. धातु पट्टी में किस प्रकार का हार्डनिंग इस्तेमाल किया हुआ करंट होता है? तो ये जो करंट इस्तेमाल करते हैं हम लोग वो होता है इंडक्शन हार्डनिंग। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Induction hardening. अगला क्वेश्चन देखेंगे थर्टीन नंबर दिया है which one is the heat treatment process. Heat treatment प्रक्रिया क्या है? तो हीट ट्रीटमेंट में क्या किया जाता है? तो हीट ट्रीटमेंट के द्वारा कोई भी कण की जो साइज है और उसकी क्वालिटी बढ़ाने के लिए हम लोग हीट ट्रीटमेंट करते हैं, और हीट ट्रीटमेंट के द्वारा हम क्या बनाते हैं, एनिलिंग बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे which type of pump use in hydraulic jack. Hydraulic jack में किस प्रकार का पंप का प्रयोग करते हैं? हाइड्रोलिक जैक में किस प्रकार के पंप का इस्तेमाल किया जाता है? तो इस्तेमाल किया जाता है प्लंजर पंप। ठीक है, प्लंजर में ही क्या होता है, हम लोग जब दबाते हैं, बार बार दबाते हैं तो ये क्या होता है, हाइड्रोलिक जैक उठता जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे फिफ्टीन नंबर दिया है which part is the internal gear pump act as seal. आंतरिक गियर पंप में कौन सा भाग सील के रूप में कार्य करता है? तो कौन सा भाग सील के रूप में कार्य करता है? तो वो है crescent shape sphere. Correct answer हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे सिक्सटीन नंबर दिया है which is the fixed measuring face micrometer. Micrometer की निश्चित मापने के वाला चेहरा कौन सा है? तो निश्चित मापने वाला जो चेहरा है वो है एनविल। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे सेवेंटी नंबर दिया है which marking media use to mark in the finish surface. तो फिनिश देखिए किस मार्किंग मीडिया का यूज करते हैं फिनिश सरफेस पे। जो फिनिश सरफेस है, जब आप कोई जॉब बना रहे होंगे तो इस पे फिनिशिंग करने के बाद मार्किंग मीडिया किसका प्रयोग करेंगे। सबसे पहले मार्किंग मीडिया समझते हैं।
कोई जाब आपके मिला हुआ है और जाब को मान लीजिए यहाँ से कटिंग करना है, तो ये जो कटिंग के लिए लगाने, चिन्ह लगाने के लिए हम जो मीडिया का इस्तेमाल करते हैं, जो हम पदार्थ का इस्तेमाल करते हैं, उसी को मार्किंग मीडिया कहते हैं। तो चलिए अब इसमें कौन कौन से पदार्थ यूज में लाते हैं, तो वो है प्रूसियन ब्लू, हल्का नीला प्रयोग में लाते हैं, कोई भी मार्किंग फिनिशिंग पे मीडिया यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन 80 नंबर दिया है, what is the use of bench vice. Bench vice से उसका यूज क्या होता है, बेंच वाइस का यूज किस लिए करते हैं, तो बेंच वाइस का यूज जो है ये वर्क पीस को या जाब को पकड़ने के लिए किया जाता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, to hold the work piece. Bench vice का प्रयोग किस लिए करते हैं, किसी भी जाब को पकड़ने के लिए किया जाता है। 90 नंबर का क्वेश्चन देखिए दिया है, which is the digital indicate the engine type in the group of VDC 17 digit of VIN number. कौन सा अंक VIN संख्या VDC 17 अंकों के समूह में इंजन प्रकार इंगित करता है, तो इसमें जो है ये करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, 8। ठीक है, अब देखिए मैं यहाँ पे और कुछ बताना चाहता हूँ आप लोगों को, जैसे कि TDC BDC हो गया। TDC सिलेंडर में जब पिस्टन का, जब पिस्टन सबसे ऊपरी पार्ट तक जहाँ जाता है सिलेंडर के अंदर उसे TDC कहते हैं, और पिस्टन जो है सबसे निचले पार्ट तक सिलेंडर में जहाँ तक जाता है वो क्या होता है, BDC होता है। TDC का भी आपके एग्जाम में पूछ लिया जाता है, TDC का फुल फॉर्म, TDC का फुल फॉर्म बताइए तो टॉप डेड सेंटर। BDC का भी फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है तो बॉटम डेड सेंटर, ये याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन पे पढ़ते हैं। दिया what is called the distance between TDC and BDC. जैसे कोई सिलेंडर है, सिलेंडर हो गया और पिस्टन की ये TDC हो गया और ये BDC हो गया, इसके बीच की जो डिस्टेंस है इसको क्या बोलते हैं, तो इसको बोला जाता है स्ट्रोक। क्या बोला जाता है, स्ट्रोक। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए 21 नंबर दिया है कि which is the engine adopt hand cranking. कौन सा इंजन हाथ से क्रैंकिंग को अपनाता है, तो हाथ से क्रैंकिंग कौन अपनाता है, स्मॉल इंजन जो होता है ये हाथ से क्रैंकिंग को अपनाता है। क्रैंकिंग का मतलब यहाँ पे समझ लीजिए, जो हम लोग हाथ से जो हम लोग हाथ से इंजन को स्टार्ट करते हैं उसे ही हैंड क्रैंकिंग कहते हैं। हैंड के द्वारा क्या होता है, क्रैंक शाफ्ट को चला देते हैं, क्रैंक शाफ्ट चलने लगेगा तो पिस्टन चलने लगेगा, और पिस्टन चलने लगेगा जब तो सिलेंडर के अंदर कम क्या क्या बनने लगेगा, सक्शन, कंप्रेशन, पावर, एग्जॉस्ट क्रिया होने लगेंगी, और ये क्रियाएं होते ही हमारा इंजन स्टार्ट हो जाता है। चलिए इसको हम डिटेल से समझाएं। वीडियो आप लोग सर्च करेंगे SUCCESS CAREER पे तो आपको TDC, BDC, स्ट्रोक क्या होता है, बॉटम डेड सेंटर क्या होता है, ठीक है, फिर compression ratio, compression, suction, compression power, exhaust, ये सभी मैं डिटेल से बताया हूँ। चलिए आगे देखते हैं। दिया है which instrument is use to check the tappet clearance. Tappet clearance की जांच के लिए किस उपकरण का प्रयोग करते हैं? तो टैपेट टैपेट क्लियरेंस को जांच के लिए हम लोग जो प्रयोग में लाते हैं वो है फिलर गेज। फिलर गेज के द्वारा पता चल जाता है कि कितना टैपेट क्लियरेंस है, ठीक है। टैपेट क्लियरेंस का मतलब क्या होता है, जब आप इंजन में देखेंगे तो जो वाल्व लगा होता है इसमें वो कितना क्लियरेंस पे होगा, टैपेट की इंजन में जो वाल्व है खुलेगा बंद होगा, ठीक वही है जो इंजन के अंदर यानी कि सिलेंडर के अंदर जो वाल्व लगा रहता है वो किसके माध्यम से खुलता है, टैपेट क्लियर, टैपेट के माध्यम से। तो उसमें भी क्लियरेंस होनी चाहिए कुछ। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिया है what is the name of portion below the piston boss. Piston boss के नीचे का हिस्से का क्या नाम है? तो पिस्टन के जो पिस्टन के जो पोर्शन होते हैं, जैसे मैं आप लोगों को समझा दूं, यहाँ पे ये पिस्टन है, ये क्या है, पिस्टन है, ठीक। और यहाँ पे ये क्या लगा होता है, पिस्टन हो गया, ये कनेक्टिंग रॉड हो गई। अब यहाँ पे जो स्कर्ट टाइप का बना होता है, स्कर्ट, इसी क्या होता है, स्कर्ट ऑफ द पोजीशन होता है। पिस्टन के नीचे वाला जो पार्ट होता है वो क्या होता है, पोर्शन, वो स्कर्ट, पिस्टन का स्कर्ट होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, दिया है what is the material of piston pin. Piston pin का जो, जैसे पिस्टन पिन का मटेरियल क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि ये पिस्टन बना हुआ है और पिस्टन में हम लोग कनेक्टिंग रॉड जोड़ने के लिए जो पिन का इस्तेमाल करते हैं वो किस मटेरियल का बना होता है, तो वो बना होता है निकेल क्रोमियम स्टील का, निकेल क्रोमियम स्टील का। अगला क्वेश्चन देखिए, दिया है what is the measuring instrument use to find the diameter of piston. Piston की डायमीटर ज्ञात करने के लिए पिस्टन का व्यास, जैसे ये पिस्टन है ना, ये पिस्टन हो गया, इसका व्यास ज्ञात करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, इसका जो व्यास है कितने व्यास का है, कौन से इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं, तो ये लाते हैं आउटसाइड माइक्रोमीटर का प्रयोग करते हैं डाया ज्ञात करने के लिए। अगला देखिए, दिया है what is the name of diagram, इस डायग्राम का नाम क्या है, तो देखिए ये डायग्राम क्या है, तो ये है वाल्व टाइमिंग डायग्राम है। ये क्या है, वाल्व टाइमिंग डायग्राम। जैसे इसमें सक्शन, सक्शन होगा, सक्शन से पहले क्या हो जाता है, वाल्व खुल जाता है और उसमें पिस्टन के अंदर जो है, जो कि हवा और ईंधन का मिश्रण चला जाता है। तो ये डायग्राम वही है कि टीडीसी से पहले ही क्या हो गया, देखिए यहाँ पे ये जो है सक्शन और वाइट वाला कंप्रेशन, फिर ब्लैक वाला क्या हो गया, सक्शन कंप्रेशन पावर, फिर एग्जॉस्ट वाइट वाला। तो ये क्या दिखाता है, टीडीसी। देखिए टीडीसी ऊपर है, नीचे बीडीसी है, तो ये किसको दिखाता है, तो ये दिखाता है वाल्व टाइमिंग को।
अगला सेवनटीन ट्वेंटी सेवन नंबर का क्वेश्चन देखिए, what type of bearing fitted in the connecting rod big end. Connecting rod बड़े अंत में किस प्रकार का, देखिए कनेक्टिंग रॉड जो है बिग एंड कहाँ लगा होता है, कहाँ फिट किया जाता है, तो आपको मैं बता दूं ये है कनेक्टिंग रॉड, एक कुछ इस प्रकार होता है, यहाँ पे छोटा और यहाँ पे, सॉरी मैं थोड़ा अच्छे से बना दूं, कुछ इस प्रकार रहता है, सॉरी, और थोड़ा सा यहाँ बना होता है, कुछ इस प्रकार होता है। तो बिग एंड बियरिंग कहाँ जुड़ा रहता है, तो ये क्रैंक शाफ्ट से जुड़ा रहता है, जबकि स्मॉल एंड बियरिंग ये कहाँ जुड़ा रहता है, तो ये पिस्टन से जुड़ा रहता है। तो यहाँ दिए रहा है कि कनेक्टिंग रॉड का बिग एंड जो होता है वो किससे जुड़ा रहता है, तो वो जुड़ा रहता है सेल बियरिंग से। अगला क्वेश्चन देखेंगे 28 नंबर दिया है, which part is force to circulate the water in the force feed engine cooling system. Force feed engine cooling system में पानी का किस हिस्से का परिचालित किया जाता है, तो देखिए जिसमें फोर्स सर्कुलेटेड होता है force feeding engine cooling system में, तो वो होता है पंप होता है। पंप के माध्यम से ही इंजन की कूलिंग व्यवस्था की जाती है। उसमें पंप क्या करता है, फोर्सली इंजन के अंदर जो छिद्र बने होते हैं उसके माध्यम से जल को भेजा जाता है और वो क्या करता है, इंजन के उष्मा को अवशोषित करके लाके फिर गिरा देता है, यानी बाहर निकाल देता है इंजन के उष्मा को, इंजन गर्म होने से बच जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे 29 नंबर दिया है, which device sucks oil from oil sump. देखिए कौन सी डिवाइस है जो आयल सम्प से आयल को सोख लेता है, ठीक है, कौन सा उपकरण तेल के तेल से तेल चूसता है, तो ये होता है पंप। पंप जो होता है ये क्या करता है, जो सम्प है ना आयल सम्प, उससे क्या करता है, खींचता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, पंप हो जाएगा। अगला क्वेश्चन थर्टी नंबर देखिएगा, What is the main purpose of lubricant. Lubricant का मेन उद्देश्य क्या होता है, स्नेहन का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, तो देखिए ये क्या करते हैं, घर्षण को कम करते हैं, मुख्य रूप से ये घर्षण का कम करते हैं, ये मिनिमाइज द फ्रिक्शन, घर्षण कम करते हैं। दूसरा अगर बात किया जाए तो दूसरा ये क्या करता है, तो दूसरा ये जो इंजन है ना उसके तापमान को भी मेंटेन रखता है। लुब्रिकेंट क्या करता है, तापमान को भी मेंटेन रखता है। ये घर्षण नहीं बताता, वियरिंग नहीं बढ़ाता, शोर नहीं नहीं बढ़ाता है। ये क्या करता है, बल्कि जो लुब्रिकेंट है ये शोर को भी कम करता है, घर्षण को भी कम करता है और इंजन के तापमान को भी बनाए रखता है। इसमें से यदि तीनों में से कोई भी ऑप्शन रहेगा तो उसी को मारिएगा आप लोग। अगला थर्टी वन नंबर का क्वेश्चन देखिए, दिया है what is the material generally used for manufacturing inlet manifold. आमतौर पर इनलेट मैनिफोल्ड के निर्माण के लिए उपयोग की जाने वाली सामग्री क्या है, तो इनलेट मैनिफोल्ड का निर्माण किस मटेरियल का होता है, तो ये होता है एल्यूमिनियम एलॉय का। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। एल्यूमिनियम एलॉय का क्या बनाया जाता है, मैं मैनिफोल्ड बनाया जाता है, इनलेट मैनिफोल्ड। अगला क्वेश्चन देखिए, what is the name of nozzle. इस नोजल का नाम क्या है, ये नोजल जो है ये इस नोजल का नाम क्या है, तो इस नोजल का नाम है पिंटल नोजल। कौन सा नोजल है ये? Pintle nozzle, correct answer D हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए थर्टी थ्री नंबर दिया what is the name of part mark as X. जो एक्स से डिनोट किया गया है इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है नोजल। क्या है? यही नोजल है जो कि स्प्रे के माध्यम से क्या करता है, ईंधन को बाहर फेंकता है। अगला क्वेश्चन देखिए, दिया how the pressure is maintaining in the high pressure pipeline of F I P. Few F I P देखिए आपका क्वेश्चन जो बनता है एफ आई पी का भी फुल फॉर्म कभी कभी पूछ लेता है, तो ये क्या होता है, फ्यूल इंजेक्शन पंप होता है। तो इसमें जो है प्रेशर कैसे मेंटेन रखता है हाई प्रेशर पाइपलाइन यानी कि फ्यूल इंजेक्शन पंप जो है ये कैसे प्रेशर को मेंटेन रखता है, तो ये मेंटेन रखता है डिलीवरी वाल्व के द्वारा। इसमें जो डिलीवरी वाल्व होता है एफ आई पी में, फ्यूल इंजेक्शन पंप में, उसी के द्वारा ये मेंटेन रखता है प्रेशर को। अगला क्वेश्चन देखिए थर्टी फाइव नंबर दिया है how the quantity of fuel deliver delivery vary in running diesel engine. जब डीजल इंजन चल रहा होता है तो ये कैसे क्वांटिटी डिलीवर करता है यानी छोड़ता है, डीजल इंजन को चलाने में ईंधन वितरण की मात्रा कैसे भिन्न होती है, तो ये किसके माध्यम से होता है, तो ये कंट्रोल रैक के माध्यम से ये संभव होता है। अगला क्वेश्चन देखिए दिया है what is the what is the type of driver. ये इसमें जो ड्राइवर दिखाया गया है ये किस प्रकार का ड्राइवर है, तो ये ड्राइवर है डबल रिड्यूसिंग। क्या है? डबल रिड्यूसिंग ड्राइवर है। अगला क्वेश्चन देखिए थर्टी सेवन नंबर दिया है which which is the hydrocarbon emission release directly from engine to the atmosphere. Hydrocarbon कौन सा उत्सर्जित होता है इंजन से, इंजन से इंजन से है एटमॉस्फेयर यानी कि वायुमंडल में कौन सा हाइड्रोकार्बन उत्सर्जित किया जाता है, निकलता है, तो इंजन से कौन से निकलता है गैस, तो ये निकलता है क्रैंक केस से एग्जॉस्ट सिस्टम के माध्यम से, क्रैंक केस एग्जॉस्ट सिस्टम के माध्यम से हाइड्रोकार्बन उत्सर्जित किया जाता है, जो कि डायरेक्टली कहाँ निकलता है, वायुमंडल में निकलता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एग्जॉस्ट सिस्टम होता है तभी तो निकलता है धुआं। चलिए आगे देखते हैं थर्टी एट नंबर दिया है what is the use of catalytic converter. जो कैटालिटिक कन्वर्टर है उसका प्रयोग किस लिए करते हैं, तो उत्प्रेरक कन्वर्टर का उपयोग किस लिए किया जाता है, तो इसका प्रयोग कंट्रोल एमिशन को कंट्रोल करने के लिए यानी कि उत्सर्जन जो है उसका नियंत्रण रखने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए थर्टी नाइन नंबर दिया है which one produce AC supply. AC supply की आपूर्ति कौन करता है, तो एसी सप्लाई का आपूर्ति अल्टरनेटर करता है। कौन करता है? अल्टरनेटर एसी सप्लाई को करता है। दिया है which one is connected in the circuit between battery and starting motor.
स्टार्टिंग मोटर हुआ और बैटरी के बीच कौन सा सर्किट कनेक्शन प्रयोग में लाते हैं? तो ये होता है सेलोनॉइड स्विच। सेलोनॉइड स्विच जो होता है ये बैटरी और स्टार्टिंग मोटर के बीच लगाया जाता है। तो इस प्रकार डीजल मैकेनिक के हमने टोटल 40 क्वेश्चन आपसे डिस्कस कर दिए जो कि प्रीवियस ईयर से हैं, और पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और देखिए सबसे पहले एक खास बात सुनिए, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल और वर्कशॉप कैलकुलेशन के लिए फर्स्ट ईयर के मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप लोग वीडियो को देख लीजिए, जिससे कि आपके एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं वो भी पता चल जाए। ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे फ्री में अवेलेबल है, डाउनलोड करके अपनी तैयारी करिए। और ITI से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन, जॉब की तैयारी और अपनी हर एक तरह की जॉब की इन्फॉर्मेशन पाने के लिए यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। और किसी तरह की क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या आप मुझे मुझसे बात करना चाहते हैं पर्सनली तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys.